बोरिंग ब्रेक से कैसे बचा जाए? वी आईपी पार्टी का न्योता? हर किसी को एली से बड़िया फोन मिलता है, गरीब हेली को छोड़ कर. कितना गलत है, उदास मत होना, निक के पास सब ठीक करने के लिए जबर्दस प्लान है. चाहे गरीबों की जिन्दगी जितनी भी मुश्कल हो, पड़ टॉयलेट पेपर चुराना? तुम्हारी तमीज कहां है लड़की? निक इस अजीब परिस्तिती को हिली के हक में बदलने वाला है. एक मारकर की मदल से टॉयलेट पेपर पार्टी के एक रंगी न्योते में बदल जाता है. अब स्कूल में सब को इसका एक-एक टुकला दिया जा सकता है. और एली बहुत से इमिटेशन्स के नीचे दब गई. हर पार्टी का सबसे जरूरी हिस्सा होता है आउटफिट. अग, सच में बगवास. वाह, ये ड्रेस्ट बेहतरीन है. ओ, नहीं, लगता है घर में चोर गुस रहे हैं. ये सही समय है प्राइज में जीरो बढ़ाने का. वैसे भी अमीद लोग प्राइज टैक को कभी नहीं देखते. जाहिर है गरीब लोगों के लिए कुछ चुनना बहुत मुश्कल होता है. वैसे, एक आम शर्ट से कुछ बनाना आसान है. नहीं, लड़कों वाली शर्ट हेली पर जच नहीं रही. एक दो क्लिक्स. फेशन मैगजीन के कवर से निकली हो. पार्टी में सुन्दर दिखना चाहिए. इसलिए हर लड़की अपने-पने हिसाब से इस दिन की तयारी कर रही है. पर ऐसा किसने कहा कि ब्यूट्री ट्रीट्मेंट्स लाइट स्नैक के साथ कमबाइन नहीं किये जा सकते? खाने लाइक कॉस्मेटिक्स नाहीं सिर्फ खुबसूरत होते हैं, बलकि बहुत ही स्वादिष्ट भी. फफ, मुश्किल दिन था. सोने का समय है. कितना अच्छा सपना है. मैं धेर सारी स्वीट स्वारी इस्टर बास्किट में हूँ. पर हेली क्या सपना देख रही है? एक बुरा सपना. ओ नहीं, वो एक पंची के बच्चे की तरह शेल में है. यहां कुछ गड़बढ़ होने वाली है. यहां से निकलना चाहिए. किसे पता की स्कूल के लॉकर में क्या छिपा है? जैसे की एली को एक अस्ली खरगोश मिला. पर लगता है यह उतना आसान नहीं है. उसने सुनहरे अंडे दिये. ओ, मिल गया. तो यह जादूगर का खरगोश था. पर यह यहां क्या कर रहा था? हर पार्टी के लिए पैसे चाहिए होते हैं. पर अगर आपका वॉलेट खाली हो. एक मिनट रुको. यह अमीर एली का कमरा है. शायद उसके कूड़े में से कुछ दिल्चस्प मिल जाए. तो शाही कूड़े को खोलना कौन शुरू करेगा? यह मौका निक को मिला. वा, एक असली आइफोन. पर इसमें और क्या है? एक बड़ा सा टेडी बियर. तुम इसमें आए कैसे? हुरे! फेली को पैसे मिले. अब पार्टी जरूर होगी. सुनहरा अंडा बिस्तर पर क्या कर रहा है? वा, और एक तक्ये के नीचे भी है. पर सिर्फ छोटे-छोटे क्यों? बड़ा वाला कहा है? ओ, ये रहा. ये आने वाली पार्टी में सजावट के लिए बहुत अच्छा लगेगा. उप्स, एली के सपने तूट गए. बिलकुल इस अंडे की तरहां. निक में हेली के लिए खास तोफा तयार किया है. चौकलेट एक. कितना स्वादेश्ट हैं. देखते ही खाने के इच्छा कर जाए. वाह! अमीरों की जिन्दगी बहुत थकान भरी होती है. कभी-कभी बेहतर होता है कि थोड़ा सो लिया जाए. वैसे, कोई अपने आपको कैसे रोख सकता है? किसी औरत की मूछे बना कर उसे कुश कर देने से. अब समय है कुछ तस्वीर लेने का, क्योंकि दोस्त इन बातों पर विश्वास नहीं करेंगे. और एक परस्नल एल्बम के लिए थोड़ी दिल्चस्प तस्वीर लेने की कोशिश करें. ओ नहीं, ये शायद उसकी इस आइफोन में आखरी तस्वीर है. ब्यूट्री ट्रीट्मेंट्स को अच्छे स्नैक के साथ जोड़ा जा सकता है. जैसे की जल्दी से बने हुए पॉपकॉन. पर इसमें कुछ जादा ही देर लग गई. परिशानी क्या है? ओ, अच्छा! अब सब होना चाहिए. वाह! ये तो एक असली पॉपकॉन मेटियोराइट है. सब साथधान हो जाओ. सिक्यारटी, ध्यान दो, अब कुछ कर दिखाने का समय है. एक कमाल की छला. पहुत स्वादिश्ट है. वाह! पॉपकॉन का पूरा पहाड! कितना खूबसूरत कॉक्टेल है, पर इसका स्वाद कैसा है? जाहिर है एली को ये बहुत पसंद आया. पर लगता है कोई स्वीट डिजर्ट खाने का बहुत चोकीन है. खाना उसके मुँपर एक फवारे की तरा पड़ा. कोई भी इस गुडिज के धेर से नहीं बच सकता. इन स्वादिश्ट इंग्रीडिन्ट से क्या बनाया जाए? निक ने स्वीट टॉटिया बनाने की मास्टर क्लास रखी. हेली रूख ही नहीं पा रही. अब वो निक को अपना खाना बनाने के हुनर से सर्प्राइज करना चाहती है. बस कुछ टचेज और स्नैक तयार है. वाह! ये बहुत स्पाइसी है. उसके मुँ में आग की लप्टे नाच रही है. ये अच्छा हुआ कि उसे दूद से बुजा दिया गया. हाँ, ये लड़की अभी शेफ नहीं बन सकती. बोरियत कैसे दूर की जाए? अगर एक इंसान अमीर है, तो वो सिर्व एक कॉल करेगी और एक चॉकलेट फाउंटेन और मश्वूर डीजे मार्शमेलो उसके लिए आ जाएंगे. वो चॉकलेट डाल कर एक अच्ची से इंस्टाग्राम स्टोरी बना सकती है. पर हेली इससे खुश नहीं है. लगता है निक के पास एक और आइडिया है. मशूर आर्टिस सैंड़िच का कॉंसर्ट कैसे रहेगा? साफ है कि इस परफॉरमेंस से उन दोनों का होसला बढ़ गया. ये दिल्चस्प होगा कि कुईन को आज खाने में क्या मिलने वाला है? खाना कहा है? और ये रसी किसलिए है? वाह! स्वादिश ट्रीट की बारिश! चॉकलेट बार से लेकर चुईंग गमस्तर. जिन्दगी बहुत बहतरीन है. हेली के खाने में क्या है? अभी ही देख लेना सही रहेगा. और उसके पास भी स्वीट का पूरा बाउल है. पर हेली कुछ और स्वादिश ट्रीट को पाने के लालच में उड़ गए. अब निक की बारी है अपनी किसमत आजमानी की. वाह! उसे तो एक असली खजाना मिल गया. पार्टी में सब कुछ पॉफेक्ट होना चाही. खास तोर पर घर का हूलिया. इसके लिए एक असली जोद्दा की जुरुत है. सिर्फ गरीबों को ही सब अपने हातों से साफ करना पड़ता है. जहां एली अपने हातों की तुचा का खयाल रख रही है, वहीं हेली टॉलेट का खयाल रख रही है. सोने की चेन बहुत भारी है. अब इन फिटिंग से थोड़ा ब्रेक लेने का समय है. फफ! अकेले सफाई करना बहुत मिश्किल होता है. उप्स! ये क्या कर दिया? निक को भी पोछा मारना होगा. अमीरों के पास इन सब के लिए समय नहीं है. पार्टी का ड्रेस कोड बहुत स्ट्रिक्ट था, तो फिर बहुत महंगे होने चाहिए. पर लोग पार्टी पर सिर्फ मज़े करने आते हैं. तो ऐसी पार्टी तो गरीब लड़की ने रखी है. क्या हुआ? सब कहां गए? सर्प्राइज! उप्स! इस तिती ने बनी बनाई इज़त को बरबाद कर दिया. आखिर कार निक और हेली को अकेले वक्ट गुजारने का मौका मेला. पर किसी को इंस्टाग्राइम पर अपने आपको दिखाने का इंतजार हो ही नहीं रहा. हेली गुस्टे से लाल हो रही है. वाह! इतना गुस्टा!